कोरोना के ऐसा महाकाल जिसमें पूरी दुनिया के लोग अपने घरों में कैद होने पर मजबूर हो गए, पूरी दुनिया की इकोनॉमी हिल गई। ऐसे समय में इंडिया का एक ऐसा स्टार्टअप जो पूरी दुनिया में गजब की ग्रोथ कर रहा है। हेलो दोस्तों, मैं CA Meena Verma और इस वीडियो में हम Postman इनकॉर्पोरेशन इंडिया की स्टार्टअप की केस स्टडी डिस्कस कर रहे हैं। ये कंपनी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इंडस्ट्री की कंपनी है। वैसे तो इस कंपनी की शुरुआत इंडिया में बेंगलुरु से हुई थी, पर आज इस कंपनी का हेडक्वार्टर यूएस में सैन फ्रांसिस्को में है। इस कंपनी का फाउंडेशन 2014 में हुआ था और इसके सीईओ अभिनव अस्थाना है। 2020 में जब पूरी दुनिया में पैंडेमिक बुरी तरीके से फैला था, इस कंपनी ने इतनी ग्रोथ की कि ये यूनिकॉर्न कंपनी बन गई और आज इसकी वैल्यूएशन बिलियन डॉलर की हो गई है। तो इस वीडियो में हम एक ऐसी Indian Startup कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं जिसने पैंडेमिक के समय में भी पूरी दुनिया में गजब की ग्रोथ कर डाली। और ये जो पैंडेमिक का समय चल रहा था 2020, इस कंपनी की वैल्यूएशन 500 टाइम्स हो गई। 2020 में जब पैंडेमिक का समय था, इस कंपनी से 4 मिलियन यूज़र जुड़े और 2021 में इस कंपनी से 13 मिलियन यूज़र जुड़ गए, जिनमें से पूरी दुनिया में 840 से भी ज़्यादा कंपनियां इस, इस कंपनी के साथ जुड़ गई, जिनमें से 98% कंपनियां फॉर्च्यून 500 कंपनीज हैं। और ये कंपनी ऐसी कंपनी बन गई है जो पूरी दुनिया में मैसिव ग्रोथ कर रही है और इस कंपनी का नाम Postman गैलेक्सी रख दिया गया है। और मज़े की बात यह है कि इस कंपनी की शुरुआत उत्तर प्रदेश में एक छोटे से टाउन बस्ती में रहने वाले अभिनव अस्थाना ने की, जो बचपन से ही कंप्यूटर और प्रोग्रामिंग में बहुत ही इंटरेस्ट लेते थे। Postman कंपनी एक application programming interface development tool है जो एपीआई को बनाने में, उसको टेस्ट करने में और उसको मॉडिफाई करने में हेल्प करता है। अब सवाल आता है कि ये एपीआई क्या होता है? एपीआई या एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो इंटरमीडिएरी का काम करता है। मतलब, मतलब ये दो सॉफ्टवेयर को आपस में इंटरैक्ट करने में हेल्प करता है। अब आइए समझते हैं कि Postman की सफलता के कारण क्या है। तो पहला कारण है कि इस कंपनी ने एक प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोडक्ट बनाया। अभिनव अस्थाना और Ankit Sobti इस कंपनी के co-founder हैं और इन दोनों की मुलाकात तब हुई थी जब ये दोनों याहू कंपनी में काम कर रहे थे।
वे दोनों एप्लीकेशन के फ्रंट एंड पे काम कर रहे थे और वहाँ पर उन्हें पहली बार एपीआई पर काम करना पड़ा। वहाँ पर उन्होंने पहली बार रियलाइज़ किया कि एपीआई को डेवलप करने के टूल मिसिंग है और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए उन्होंने कोडिंग लिखनी शुरू कर दी और उसे Chrome Web Store में अपलोड कर दिया और बस यहीं से Postman की शुरुआत हुई। तो इसका मतलब ये है कि Postman की शुरुआत एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने से हुई थी, मतलब मतलब एक प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोडक्ट को डेवलप करने से हुई थी। इसके बाद Postman की सफलता का अगला कारण इमर्जेंस ऑफ टेक्नोलॉजी था। आने वाला दौर टेक्नोलॉजी का ही था और इस बात को अभिनव अस्थाना समझ चुके थे। पैंडेमिक के समय पूरी दुनिया का बिजनेस मॉडर्नाइज होने लगा था, लोगों के काम करने के तरीके बदल गए थे और लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपने बिजनेस में टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे थे। सिर्फ वो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन सफल हुए पैंडेमिक में जिन्होंने टेक्नोलॉजी को अपना बेस बना लिया और इस टफेस्ट टेक्नोलॉजी के चैलेंजेस को हैंडल करने के लिए एपीआई की ज़रूरत पड़ी और इसीलिए Postman इतनी तेज़ी से सफलता की ओर बढ़ रहा है। तो यहाँ पे समझते हैं कि एपीआई का रोल क्या है टेक्नोलॉजी के अंदर। अगर आप ऑनलाइन टिकट बुक करवाने के लिए ट्रेवल साइट जैसे कि मेक माई ट्रिप में जाते हैं, ये एपीआई ही है जो एयरलाइन की साइट से इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। वैसे ही व्हाट्सएप के मैसेजेस भी एपीआई के थ्रू ही रन किए जाते हैं और ये जो लिस्ट है ना, ये एंडलेस लिस्ट है। हम ये बोल सकते हैं कि हर सॉफ्टवेयर जो आज आप यूज़ कर रहे हैं वो या तो एपीआई है या फिर एपीआई यूज़ कर रहा है। और आप ये देख ही रहे हैं कि पिछले कुछ सालों में स्मार्टफोन और इंटरनेट का यूज़ काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है और उसके बाद पैंडमिक की वजह से सब कुछ टेक्नोलॉजी पर ही डिपेंड हो गया। तो इंटरनेट और टेक्नोलॉजी की इमरजेंस की वजह से पूरी दुनिया में एपीआई का यूज़ बहुत ही तेज़ी से बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह से Postman की ग्रोथ ड्रामेटिकली हो रही है। एपीआई को हर जगह, चाहे वो गवर्नमेंट हो, बैंक हो, फाइनेंस हो या फिर कोई भी सेक्टर हो, हर जगह एपीआई को यूज़ किया जा रहा है। हर सेक्टर में एपीआई का यूज़ बढ़ता जा रहा है, स्पेशली पैंडमिक के समय, जहां हर बिजनेस को चलाने के लिए टेक्नोलॉजी को यूज़ करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से एपीआई की डिमांड बढ़ती जा रही है। एपीआई आज की समय की नीड बन चुका है।
Postman की सफलता का अगला कारण है गुड प्रोडक्ट मार्केट फिट। जैसे जैसे मार्केट चेंज हो रही है, बिजनेस एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है और हर सेक्टर, चाहे वो गवर्नमेंट हो, चाहे बैंकिंग हो, चाहे फाइनेंस हो, चाहे एजुकेशन हो, हर सेक्टर में टेक्नोलॉजी की नीड बढ़ती जा रही है। तो इसीलिए एपीआई मार्केट की नीड बनता जा रहा है। ये जो पैंडमिक की सिचुएशन की वजह से पूरी दुनिया की मार्केट बन गई है, इस मार्केट की नीड एपीआई बनता जा रहा है। तो एपीआई एक मार्केट फिट प्रोडक्ट है। इसके बाद इस कंपनी की सफलता का अगला कारण है कि ये कंपनी प्रोडक्ट इनोवेशन में लगी हुई है। Postman एक पब्लिक वर्क स्पेस प्लेटफॉर्म है जो पूरी दुनिया का पहला सबसे बड़ा massive multiplayer API experience offer कर रहा है, जहां पर एपीआई डेवलपर और कंज्यूमर आपस में कोलैबोरेट कर सकते हैं। कंपनी ने यूजर्स के लिए एक नया वेब क्लाइंट बनाया ताकि ब्राउज़र इंटरफेस से Postman को एक्सेस किया जा सके। इसके अलावा Postman एपीआई के डेवलपमेंट की स्पीड और स्कोप को भी इम्प्रूव करने में लगी हुई है। अब बात करते हैं कि अगर ये स्टार्टअप इतनी जल्दी इतना ग्रो कर रहा है तो कोई इसे रेप्लिकेट क्यों नहीं कर रहा है?
Hello and welcome to postmangalaxy. Let's take a sneak peek at what's inside.
कैसे ये कंपनी मार्केट लीडर बन गई है? कैसे इसको कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मिल गया है और कोई क्यों नहीं इसके साथ compete कर पा?
Once you enter the event, you'll arrive here in the reception.
Postman कंपनी ने हर स्टेक होल्डर के लिए काम किया। Postman कंपनी का जो प्रोसेस था वो इटरेटिव था। उन्होंने शुरू में बहुत सारी गलतियां की, पर उन्होंने अपनी ये गलतियां किसी से छुपाई नहीं, उन्होंने अपनी गलतियां ओपन रखी। उनका बग ट्रैकर ओपन है, कोई भी उनकी गलतियों को देख सकता है, कोई भी उनकी मिस्टेक्स को देख सकता है। जो फीचर्स उनके पास थे वो उनकी वेबसाइट में मेंशन थे, जो फीचर्स उनके पास नहीं थे वो उनकी वेबसाइट में मेंशन नहीं थे। उन्होंने ये ऑब्जर्व किया कि अगर आप एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट डेवलप करते हैं तो धीरे-धीरे वर्ड ऑफ माउथ के थ्रू लोग आपके प्रोडक्ट को अपने आप जानने लग जाएंगे और आपकी एक कम्युनिटी बन जाए। पर ऐसे अच्छे प्रोडक्ट को डेवलप करने के लिए आपको अपने यूज़र्स का फीडबैक लेते रहना चाहिए और धीरे-धीरे अपने प्रोडक्ट को इम्प्रूव करते रहना चाहिए। अभिनव का मानना है कि सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में स्पेशली डेवलपर टूल सेगमेंट में किसी भी प्रोडक्ट को रेप्लिकेट करना बहुत ही आसान है, क्योंकि यहाँ पर कुछ भी सीक्रेट नहीं रखा जा सकता है। अभिनव का मानना है कि कोई भी Postman का वर्जन बना सकता है, मतलब Postman को रेप्लिकेट करना बहुत आसान है। फिर ऐसा क्या हुआ कि कोई भी Postman को रेप्लिकेट नहीं कर पा रहा है?
तो फिर Postman ने कॉम्पिटिटिव एडवांटेज कैसे गेन किया, कैसे मार्केट लीडर बनी और कैसे आज भी सफल है और कोई भी Postman को रेप्लिकेट नहीं कर पा रहा है? इसके लिए अभिनव का मानना है कि वो कंटिन्यूअसली अपने developers की सुनते हैं, अपने स्टेक होल्डर्स की सुनते हैं और अकॉर्डिंगली अपने प्रोडक्ट को, अपने ऑर्गेनाइजेशन को, अपने सिस्टम को इम्प्रूव करते रहते हैं। मतलब इसके जितने भी यूज़र्स हैं, जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं, जितने भी दूसरे स्टेक होल्डर्स हैं, ये सबको खुश रखने में विश्वास रखते हैं। वे पूरी दुनिया में 11 मिलियन डेवलपर से इंटरैक्ट करते हैं, उनके फीडबैक लेते हैं और अकॉर्डिंगली कंटिन्यूसली अपने प्रोडक्ट को इम्प्रूव करते रहते हैं। और यही कारण है कि Postman को रेप्लिकेट करना अभी तक किसी के लिए भी पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। और दूसरा कारण ये भी है कि Postman ने एक इकोसिस्टम बना दिया और धीरे-धीरे अपने इस इकोसिस्टम को एक्सपैंड करता जा रहा है। इसके लिए एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि Google ने अपना एक इकोसिस्टम बना दिया, अलीबाबा ने अपना इकोसिस्टम बना दिया। तो अगर कोई अपना इकोसिस्टम क्रिएट कर देता है तो पूरे इकोसिस्टम को रेप्लिकेट करना किसी के लिए भी आसान नहीं होता और इसीलिए ऐसी ऑर्गेनाइजेशन मार्केट लीडर बन जाती है। इन्होंने एसिंक एपीआई के साथ पार्टनरशिप किया है ताकि ये ओपन सोर्स टूल जिसकी ज़रूरत नेक्स्ट जनरेशन की एपीआई में लगेगी उसे डेवलप कर सकें। Postman कंपनी ने एक ओपन एपीआई का इनिशिएटिव लिया है जिसमें पूरी दुनिया के इंडस्ट्रीज के एक्सपर्ट का एक ग्रुप बनाया है। ये जितने भी एक्सपर्ट हैं ये ओपन एपीआई को क्रिएट करने में, इसको इवॉल्व करने में, इसको प्रमोट करने में लगे हुए हैं। Postman कंपनी ने एक एपीआई रिसोर्स सेंटर बनाया है जो पैंडमिक के समय फ्रंट लाइनर को रियल टाइम डेटा प्रोवाइड कर रहे हैं। एपीआई के थ्रू इस डेटा को बहुत ही ईजिली एक्सेस किया जा सकता है और पैंडमिक के समय इससे बहुत ही हेल्प मिल रही है। ओके, अब इसके बाद बात करते हैं क्यों सबको एपीआई चाहिए। ग्लोबल रिसर्च और एडवाइजरी के अकॉर्डिंग 2023 में पैंसठ परसेंट ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर और सर्विस प्रोवाइडर्स का रेवेन्यू एपीआई के सर्विसेज को यूज़ करके ही जनरेट किया जाएगा, जबकि 2018 में पैंडमिक से पहले ये सिर्फ 15% था। और इसका रीज़न ये है कि एपीआई लगभग हर जगह यूज़ होने लगा है। इनका बिजनेस मॉडल इतना अच्छा था कि इनको अपने बिजनेस के लिए फंड रेज करने के लिए किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, लोग खुद इनके पास आते थे फंड देने के लिए। 2016 में इन्होंने पहली बार एक मिलियन का फंड नेक्सस वेंचर पार्टनर से रेस किया। पैंडेमिक के दौरान भी ये कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ के लिए, अपने कस्टमर के लिए, अपने दूसरे स्टेक होल्डर्स के लिए भी बहुत अच्छा कर रही है।
पैंडमिक के दौरान भी इस कंपनी के अंदर एम्प्लॉयज़ की हायरिंग हो रही है, बल्कि हायरिंग और बढ़ गई है और एम्प्लॉयज़ को ग्रोथ भी मिल रही है। और सबसे बड़ी बात यह है कि Postman कंपनी पूरी दुनिया को ये साबित करने में लगी है कि एक इंडियन भी एक अच्छा प्रोडक्ट डेवलप कर सकता है और एक अच्छी कंपनी बना सकता है।